हेलो ट्रेडर्स, क्या आप भी ऑप्शंस में ट्रेडिंग करते हैं? और ये जो टूल है जिसे कस्टम स्ट्रैटेजी बिल्डर बोला जाता है, ये क्या होता है यही आपको पता नहीं है, तो भाई आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि लगभग सभी प्रोफेशनल ऑप्शंस ट्रेडर इस टूल का यूज करते हैं ये जानने के लिए कि जो वो ट्रेड लेने जा रहे हैं उस ट्रेड में फ्यूचर में उन्हें कितना प्रॉफिट और लॉस हो सकता है। ये टूल आपको बहुत ही अच्छे से बताएगा कि आगे जाकर आपकी वो स्ट्रैटेजी या फिर वो पोजीशन किस तरीके से काम कर सकती है, कितना प्रॉफिट और लॉस उस पोजीशन में आपको लेना पड़ सकता है। सो अगर आपको इस टूल के बारे में पता नहीं है तो इस वीडियो के बाद में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। So without wasting any time let's dive into the explanation. So सबसे पहले हमें options trader dot Dhan dot co इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है। मैं यहाँ पर धन प्लेटफॉर्म का यूज कर रहा हूँ क्योंकि धन में ये टूल हम फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर कुछ एडवांस फीचर्स धन ने ऐड किए हुए जो मुझे बहुत पसंद है और जो हमारे ट्रेडिंग एक्सपीरियंस को और स्मूदर बनाते हैं। इसी वजह से अगर आपके पास धन का अकाउंट नहीं है तो आप ओपन कर सकते हो, free of cost account opening link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जैसे हम यहाँ पर धन ऑप्शंस ट्रेडर इस वाले वेबसाइट पे लॉगिन कर लेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमें दिखेगा। हमें स्ट्रैटेजी बिल्डर इस वाले सेक्शन पे आ जाना है और आपको कुछ इस तरीके की विंडो यहाँ पर दिखाई देगी। अभी सिंपल यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस बना सकते हो। सिंपल आपको यहाँ पर कुछ ऑलरेडी ऑप्शंस मिल जाएँगे, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि bank Nifty, fin Nifty, mid cap Nifty, जो भी पॉपुलर इंडाइसेस है जिनमें बहुत लोग ऑप्शंस ट्रेड करना पसंद करते हैं, तो वो डायरेक्टली आपको यहाँ पर से मिल जाएँगे, कोई भी सर्च करने की जरूरत नहीं है। बट अगर आपको कोई स्टॉक में या फिर कोई अदर इंडाइसेस में ट्रेड करना है तो यहाँ पर सर्च बॉक्स पे जाके आप वो स्टॉक का नाम डाल के इजीली आप सर्च कर सकते हो, वो स्टॉक आपको यहाँ पर से देखने को मिल जाएगा। देन जैसे हम यहाँ पर नीचे आ जाएँगे, आप यहाँ पर एक्चुअल स्ट्रैटेजी बना सकते हो। तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहला फीचर है यहाँ पर ऐड न्यू पे क्लिक करके आप यहाँ पर देख सकते हो कि डायरेक्टली आपके सामने जो भी आपने इंडाइसेस या फिर स्टॉक सिलेक्ट किया हुआ है वो उसकी ऑप्शन चेन ओपन हो जाएगी और डायरेक्टली आप यहीं पर से वो ऐड कर सकते हो। और अगर आपको बनी बनाई स्ट्रैटेजी चाहिए तो डायरेक्टली हम डाउन साइड में स्क्रॉल करना है एंड फास्ट क्रिएट पे जाके जो भी पॉपुलर स्ट्रैटेजीज है, जैसे बुल कॉल स्प्रेड हो गया, बुल पुट स्प्रेड हो गया, या फिर जो नॉन डायरेक्शनल स्ट्रैटेजी है वो भी यहाँ पर लिस्टेड है, डायरेक्टली आप वहां पर क्लिक करके भी यहाँ पर स्ट्रैटेजी बिल्डर में ऐड कर सकते हो। एंड यहीं पर ऊपर आपको एक्सपायरी डेट भी सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। देन सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर है फास्ट क्रिएट, वही सेम ऑप्शन आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएगा। मान लीजिए कि मेरा अभी निफ्टी में बुलिश व्यू है, तो मैं यहाँ पर एक ऑप्शन सेलिंग की स्ट्रैटेजी बनाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैं बुलिश पुट स्प्रेड ये वाली स्ट्रैटेजी यहाँ पर बनाना चाहता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जैसे मैं यहाँ पर बुलिश पुट स्प्रेड के ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पर with respect to that strike price आ जाएंगे, एक्सपायरी डेट आ जाएंगी, और यहाँ पर आपको पे ऑफ ग्राफ भी देखने को मिल जाएगा। अभी सबसे पहले ये कॉलम एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ पर आपको बाइंग करना है या फिर सेलिंग करना है, ये स्ट्राइक प्राइस पे वो ऑप्शन आ जाता है। आप यहाँ पर क्लिक करके कोई और एक्सपायरी डेट भी सिलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ पर से ऊपर नीचे स्ट्राइक प्राइस भी कर सकते हो। उसके बाद में आपको पी में काम करना है या फिर सी में काम करना है, वो आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ पर नंबर ऑफ लॉट सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में आपको मार्केट प्राइस पे एग्जीक्यूट करना है या फिर कोई एक या फिर कोई पर्टिकुलर प्राइस पे एग्जीक्यूट करना है, वो भी यहाँ पर से हो जाएगा। देन अगर आपको सबसे पहले सेलिंग की पोजीशन एग्जीक्यूट करनी है तो वो आप यहाँ पर से सीधा ड्रैग कर सकते हो। और अगर आपको इस वाले स्ट्रैटेजी में और एक लेग ऐड करना है तो सिंपल आपको इस वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में एक्सपायरी डेट सिलेक्ट करो, स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर से सिलेक्ट करो, सी में काम करना है, पी में काम करना है, वो सिलेक्ट करो। उसके बाद में आप कितने प्राइस में एंटर करना चाहते हो वो डालो और सिंपल ऐड बटन पे क्लिक कर दोगे तो वो भी लेग यहाँ पर लग जाएगा। और फिर जब आप यहाँ पर अपनी स्ट्रैटेजी ऐड कर लोगे तो आप डायरेक्टली यहीं पर से एग्जीक्यूट कर सकते हो, या फिर अभी तक ट्रेड सेटअप नहीं बना, मतलब समझ लीजिए कि सबसे पहले आपने यहाँ पर ये स्ट्रैटेजी बना ली है बट आपको चार्ट के ऊपर कंफर्मेशन नहीं मिला, आप कंफर्मेशन के लिए वेट करना चाहते हो तो सिंपल आप क्या कर सकते हो, यहीं पर से बास्केट बना सकते हो। बास्केट को कोई अच्छा सा नाम दे दो और यहाँ पर सेव बटन पे क्लिक कर दोगे तो इजीली यहाँ पर ये बास्केट बन जाएगा। और जब भी आपको एंट्री मिल जाएगी आप वो बास्केट पे जाके एग्जीक्यूट ऑल बटन पे क्लिक कर दोगे तो वो सारे ऑर्डर्स वहां पर से एग्जीक्यूट हो जाएंगे। और एल्स आप यहीं पर से डायरेक्टली ऑर्डर्स एग्जीक्यूट भी कर सकते हो। नीचे आपको ये पोजीशंस अगर आपको ट्रेड करनी है तो कितना मार्जिन लगेगा वो यहाँ पर मार्जिन देखने को मिल जाता है। अगर फंड्स यहाँ पर कम पड़ रहे तो आप यहीं पर से टॉप अप भी कर सकते हो। देन जब ये आप पूरी पूरी पोजीशन यहाँ पर बना लोगे तो ये पे ऑफ ग्राफ आपको यहाँ पर से देखने को मिल जाएगा। अभी पे ऑफ ग्राफ पे बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएगी कि प्राइस कितना मूव करेगा तो आपको कितना प्रॉफिट होगा। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहीं पर से आपको देखने को मिल जा रहा है एक्सपायरी डे पे कितना प्रॉफिट होगा। अगर निफ्टी यहाँ पर से 22,750 पे जाता है तो एक्सपायरी डे पे मुझे यहाँ पर 2,755 का प्रॉफिट हो रहा है और आज यहाँ पर मार्केट क्लोज होने तक 792 रुपीज का प्रॉफिट यहाँ पर मुझे देखने को मिल सकता है। सेम गोज विथ लॉस, ये जो ब्लू कलर की लाइन है वो आपको एक्चुअल प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पर बताएगी कि कितना हो रहा है। अभी इसी के साथ में आप यहाँ पर अगर थोड़ा सा डाउन साइड में आ जाएंगे तो आप यहाँ पर कितना प्राइस अगर मूव करेगा तो हमें कितना प्रॉफिट या फिर लॉस हो सकता है वो भी सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर पर्टिकुलर डे भी सिलेक्ट कर सकते हो कि एक्सपायरी से कितने दिन पहले हमें कितना प्रॉफिट और लॉस यहाँ पर हो सकता है। वो टारगेट डेट भी आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो और वो टारगेट डेट के हिसाब से आपको यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस शो करेगा। तो इतना अच्छा फीचर है। उसी के साथ में आप पीएनएल टेबल देख सकते हो, उसके साथ में स्ट्रैटेजी चार्ट देख सकते हो, उसके साथ में मल्टी स्ट्राइक ओआई, ये सारे फीचर्स बहुत सारे वेबसाइट पे पेड है बट धन यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा है। देन जैसे हम यहाँ पर नीचे जाएंगे आपको यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पे ऑफ सिमुलेशन दिखाई देगा। मतलब अगर मैक्स प्रॉफिट अगर यहाँ पर मुझे होता है तो वो 2755 रुपीज का होगा।
एंड मैक्स लॉस अगर होता है तो वो four thousand four hundred and seventy five rupees का होगा। अभी इससे आपको पहले ही पता चल जाता है, मतलब ज्यादा से ज्यादा मार्केट अगर मेरे अपोजिट डायरेक्शन में नेक्स्ट डे ओपन होता है सो ज्यादा से ज्यादा मुझे four thousand seven hundred and forty five rupees का लॉस होगा। अगर ये लॉस इतना सस्टेन कर पाता हूँ तो ऑब्वियसली मैं ये ट्रेड लूंगा, अदरवाइज नहीं लूंगा। आप यहाँ पर रिस्क टू रिवॉर्ड भी देख सकते हो, ये सारी चीजें ब्रेक इवन कितने में होगा वो भी देख सकते हो। अभी ये सारी चीजें ट्रेड लेने से पहले अगर हमें पता हो तो वो आपको बहुत सारे डायरेक्शन में हेल्प कर सकती है कि आपको ये ट्रेड ओवरनाइट लेके जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, मार्केट कंडीशंस क्या है, कितना मैक्स टू मैक्स लॉस होगा, क्या रिस्क टू रिवॉर्ड आ रहा है, ये सारी चीजें आपको हेल्प कर सकती है। इसी वजह से ये स्ट्रैटेजी बिल्डर भी आपको बहुत ही अच्छे से ऑप्शन ट्रेडिंग में हेल्प कर सकता है। ठीक है, तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ तो इंसाइट्स मिले होंगे, स्ट्रैटेजी बिल्डर किस तरीके से हम यूज कर सकते हैं इसके, एंड आप भी अपने ट्रेडिंग में इसे यूज करोगे। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। आई होप कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ तो नया सीखने को मिला होगा। अगर मिला है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ, ट्रेडिंग के साथ शेयर कर दीजिए, और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.